Subject science class fourth chapter fifteen energy यानी ऊर्जा। पार्ट वन में हमने व्हाट इज़ एनर्जी यानी ऊर्जा क्या है उसके बारे में हमने देखा था। Energy is the capacity to do work. Energy यानी ऊर्जा काम करने की क्या है? कैपेसिटी यानी क्षमता है। सेकंड पार्ट में हमने स्टोर्ड एनर्जी के बारे में देखा था। नेक्स्ट पार्ट में हमने इलेक्ट्रिकल एनर्जी यानी विद्युत ऊर्जा के बारे में देखा था कि ऐसी कई सारी चीज़ें होती है जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, जैसे कि machines, trains, television, fans, phones, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है यानी बिजली से चलती है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एनर्जी ऑफ सनलाइट। सनलाइट यानी सूर्य के प्रकाश की एनर्जी यानी ऊर्जा। The sun is the main source of energy on the earth. Sun जो है वो अर्थ पर एनर्जी का मेन सोर्स है। सन में से जो हमें एनर्जी मिलती है तो उसके बदले में हमें कुछ भी पेमेंट नहीं करना पड़ता है, क्योंकि ये एनर्जी जो है सन में से जो हमें एनर्जी मिलती है वो क्या है? गिफ्टेड बाय नेचर, यानी नेचर ने वो हमें एनर्जी दी है। The energy that we get from the sun is called solar energy. जो सन में से हमें एनर्जी मिलती है वो एनर्जी को क्या कहा जाता है? सोलार एनर्जी कहा जाता है। Plants use the energy of sunlight to make food. जैसे कि हम जानते ही हैं प्लांट्स जो है वो अपना खाना यानी अपना फूड बनाने के लिए वो सनलाइट की जो एनर्जी ऊर्जा होती है उनका वो क्या करते हैं? यूज़ करते हैं। यानी प्लांट्स जो है वो सनलाइट की एनर्जी का यूज़ करके वो अपना फूड यानी खाना बनाते हैं। We too use the energy of sunlight to do many things like drying clothes. हम भी कई सारी चीज़ों को करने के लिए सनलाइट की एनर्जी यानी सनलाइट की ऊर्जा का क्या करते हैं? यूज़ करते हैं। जैसे कि ड्राइंग क्लोथ्स, कपड़े सुखाने के लिए हम सनलाइट की एनर्जी का क्या करते हैं? यूज़ करते हैं। There are special cookers and heaters which make use of sunlight for cooking and for heating water. ये स्पेशल कुकर है जिन्हें सोलार कुकर कहा जाता है।
ये सनलाइट का यूज़ करके खाना जो है उनको कुक करता है। ये क्या है? हीटर यानी सोलार हीटर है। ये भी सनलाइट का यूज़ करके वाटर को गर्म यानी पानी को गर्म करता है। These are called solar cookers and solar heaters. ये जो स्पेशल कुकर्स जो होते हैं वो सनलाइट का यूज़ करके क्या करते हैं? खाना पकाते हैं। एंड इसी तरह जो स्पेशल हीटर्स जो होते हैं वो भी क्या करते हैं? सनलाइट का यूज़ करके वो वाटर को गर्म करते हैं। तो जो स्पेशल कुकर्स है उन्हें क्या कहा जाता है? सोलर कुकर्स कहा जाता है। एंड जो स्पेशल हीटर्स जो है जिससे क्या होता है? पानी गर्म होता है, तो उन्हें क्या कहा जाता है? सोलार हीटर्स कहा जाता है। Solar means something connected with the sun. Solar का अर्थ है कि सन से कुछ कनेक्टेड यानी सन से कुछ जुड़ा हुआ। Some cells also work on solar energy. Solar cells या सोलार बैटरीज जो होते हैं वो सूर्य के प्रकाश यानी सनलाइट से एनर्जी यानी ऊर्जा को वो प्राप्त करते हैं। सूर्य की रोशनी से एक या दो घंटे में यह पूरी तरह चार्ज हो जाती है। That means they use sunlight to make electricity. इसका मतलब है कि वे इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली बनाने के लिए सनलाइट सूर्य के प्रकाश का उपयोग करते हैं। Such cells are called solar cells. यानी जो सेल्स या बैटरीज सूर्य के प्रकाश से यानी सनलाइट से ऊर्जा एनर्जी को प्राप्त करते हैं, उस सेल्स या बैटरीज को क्या कहा जाता है? सोलार सेल्स कहा जाता है। हमें सोलार कुकर्स, सोलार हीटर्स ऐसी चीज़ों का यूज़ करना चाहिए क्योंकि ये सनलाइट से यानी सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा को प्राप्त करते हैं। इसमें इलेक्ट्रिसिटी, फ्यूल्स ऐसी कोई भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है। ये सनलाइट से ही ऊर्जा को प्राप्त करते हैं। जैसे कि हम सोलार कुकर्स का यूज़ करेंगे तो हम एलपीजी गैस को बचा सकते हैं। तो इसी तरह हम सोलार हीटर्स का यूज़ करेंगे तो हम इलेक्ट्रिसिटी को बचा सकते हैं। आज का हम यहाँ तक रखते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम एनर्जी ऑफ मोशन के बारे में देखेंगे।